असलाम अलेकुम चिरिडरन, how are you all, hope you all are fine and doing very well. घी तो बच्चों, आज ही क्लास में हम remaining classes of invertebrates को discuss करेंगे. जैसा कि हमने previous class में discuss किया, classification of invertebrates में first one हमने discuss किया, sponges को, फिर हमने बात की, worms की. तो आज की क्लास में हम remaining three classes of invertebrates को discuss करेंगे. तो उसमें पहली क्लास है insects, the second one is mollusks and the third one is echinoderms. तो बात करेंगे insects से, ठीक है? Insects are the animals with jointed legs. Insects वो वाले जो हैं, वो animals हैं, जिनके पास jointed legs होती हैं. उनकी जो body होती है, वो segmented होती है. मतलब इनकी body की हिस्से होते है, segment mean हिस्से. Their body is divided into three parts. इनकी body को mainly, आम तोर पे, तीन हिस्सों में divide किया जाता है. The first one is head, second one is thorax, and the third one is abdomen. जैसा कि आपको नजर आ रहा होगा. जो insects की legs होती है, वो mostly होती है, six होती है, या फिर three pairs में हो सकती है. आप कह सकते हैं कि insects के पास three pair of legs होते हैं, मतलब तीन जोड़े टांगों के होते हैं, या पिर इनके पास six legs, मतलब छे टांगे होती हैं, ठीके? अब बात करते हैं इनकी body की outer covering की, ठीके? इनकी जो body होती है, वो outer covering जो होती है, जो बाहर वाली covering होती है, वो hard होती है. जिसको हम exoskeleton भी कहते हैं, ठीके? exo mean outer, and skeleton mean dangea. their exoskeleton support and protect the body. ठीक है इनका जो exoskeleton होता है जो outer covering होती है जो body का बाहर वाला ढांचा होता है वो इनको एक तो support provide करते है और दूसरा इनको protect करते है इनकी कुछ examples यह हैं जैसे के वास्प, mosquitoes, cockroaches वगारा यह सारे के सारे insects में आ जाते हैं इनकी कुछ examples ऐसी हैं जो अपने environment में अपने आपको hide कर सकती हैं जैसे के leaf insect, leaf insect जो है वो ऐसा insect होता है जो leaf की तरह से दिखता है, पत्ते की तरह से दिखता है, it can hide it in their surrounding, ठीक है यह अपने आपको अपनी surrounding में hide कर सकता है दूसरी example है, वो है stick insect, जो stick insect है वो इस तरह से नजर आता है जैसे के एक stick walk करी हो, ठीक है इसलिए इसको walking stick भी बोलते हैं it can hide itself in their surrounding, ठीक है यह भी अपने आपको अपनी surrounding में hide कर सकते हैं अब बात करेंगे mollusk की, ठीक है, mollusk जो होते हैं वो fourth class of invertebrates हैं, यह soft bodied होते हैं, they live in the water, river, lakes, ocean and on land, ठीक है इन में से जो कुछ example है, कुछ mollusk जो होते हैं, उनकी body covered होती है hard shell से, ठीक है, उनकी body की उपर hard shell होता है, जो उनको protect करता है जैसे कि oyster की body की उपर होता है, snail की body की उपर होता है, ठीक है, जो उनको protect करता है, और उनको जो है, वो support करता है अब कुछ mollusk होते हैं, उनकी body की उपर जो hard shell होता है, वो नहीं होता, जैसे कि octopus कुछ mollusk होते हैं, वो really move कर सकते हैं, और they may be found stick to anything, ठीक है, या ये किसी और चीज़ के साथ भी stick होके survive कर सकते हैं, अब बात करेंगे, कुछ mollusk होते हैं, उनकी body के अंदर जो है, वो pearl making होती है, ठीक है, पर्ल बनते हैं, पर्ल कहते हैं, मोती को, इनकी body जो होती हैं, वो मोती बनाती हैं, जैसे कि oyster, oyster की body में rate का या जो है, वो कोई salt का जरा दाखिल हो जाता है, पानी के जरीए, और फिर क्या होता है, over the period of time, उसकी body के उस जर्रे के उपर layering करती है, ठीक है, अपनी secretions की, अपने जो उसकी body से रतूबते खारज होती हैं, वो उसकी उपर आती जा जाती हैं, इस तरह over the period of time, जो है, वो date का जर्रा वो turn कर जाता है into pearl, it takes years to form a pearl, ठीक है, pearl making में years भी लग सकते हैं, अब बात करेंगे एकाइनोडर्म्स की, the last class of invertebrates, इनकी body भी soft होती है, और इनके जो body structure होता है, वो disc like होता है, star shape होता है, या जो है, वो long भी हो सकते है, ठीक मतलब गोल हो सकता है, star की तरह से हो सकता है, या फिर वो long भी हो सकता है, इनकी body जो होती है, वो spiny coverings होती हैं, इनकी body के उपर, मतलब जो कांटे की तरह से structures होते हैं, वो इनकी body के उपर पाए जाते हैं, इनकी examples में starfish आते हैं, sea animal आते हैं, and brittle star आते हैं, जी तो बच्चों, उमीद करती हूँ, आज का लेसन आपको समझ आया होगा, अगली class में bio diversity के topic के साथ, इन्शाला आप से मुलाकात होगी, तब तक के लिए, अलाहाफिज,